सो welcome friends, आज के हमारे NEET बायोलॉजी doubt session में हम लोग देखेंगे Lac Operon. Lac Operon ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड में इसे पाँच नंबर का क्वेश्चन मिल जाता है और हो सके तो तीन नंबर का भी कभी-कभी दे दिया जाता है। तो पाँच नंबर का तो मोस्टली यहाँ से आता ही आता है। तो इस चीज़ को देखेंगे और साथ में आपका जो NEET है उसके बेसिस पे इन सभी के काम भी देखेंगे कि यहाँ से निकलने वाले beta galactosidase enzyme, permease enzyme और ट्रांस एसिटाइलेज एंजाइम का कार्य भी देखेंगे। तो चलिए, हमारा जो Lac Operon है ना, ये दो टाइप का होता है। Lac Operon, पहले इसको एकदम शुरुआत से समझें तो ये क्या होता है, ये लैक्टोज के पाचन के लिए एक सिस्टम होता है, एक ओपेरॉन होता है, एक पूरा सिस्टम होता है जो क्या करता है, लैक्टोज जो कार्बोहाइड्रेट है उसका पाचन करता है। ठीक, तो ये कहाँ पाया जाता है, ये एक किसी जीवाणु का क्या है, अंदर का जीन है, एक जीवाणु के अंदर का जीन है जो लैक्टोज का पाचन करता है। ठीक, तो अब इस पूरे जीन में देखिए क्या होता है, एक होगा जब लैक्टोज उपस्थित होगा तो उसको बोलेंगे Lac Operon, चालू Lac Operon, और जिसमें लैक्टोज उपस्थित नहीं होगा उसको बोलेंगे बंद Lac Operon. तो देखिए जो बंद Lac Operon है उसमें क्या हो रहा है, आपके ये बहुत सारे क्या है, आपके जीन है, पी है, आई है, पी है, इसको बोलते हैं promoter, inhibitor, promoter, operator, Z, Y और ए, ये जीन होते हैं। ठीक, अब इनमें से प्रमोटर इसको आदेश दिया आई को, तो इसने क्या बनाया, ये एक एमआरएनए बनाया। अब एमआरएनए आगे प्रोटीन बनाया। अब प्रोटीन क्या करेगा, अब ये प्रोटीन जा करके ओपेरॉन को ढक देगा। अब ओपेरॉन ढका गया तो जेड, वाई और ए अब आगे इनका कूट लेकर नहीं होगा, तो आगे और एंजाइम का निर्माण नहीं होगा। तो ये था आपका बंद ओपेरॉन, बंद प्रचालक। और अगर हम लोग इसी प्रचालक में क्या कर देते हैं, अगर हम लोग अपना प्रेरक यानी कि यहाँ लैक्टोज का उपस्थित, ये लैक्टोज है, लैक्टोज ला देते हैं तो ये चालू ओपेरॉन में बदल जाता है। कैसे देखिए, यहाँ आई जो हमारा इनहिबिटर है वो एमआरएनए बनाया, अब ये एमआरएनए आगे एक प्रोटीन बनाया। अब इस प्रोटीन से ना हमारा जो लैक्टोज है वो जाकर के जुड़ जाएगा, तो ये जो दमनकारी बन रहा था, दमनकारी क्यों बोला गया, क्योंकि ये यहाँ इसको बंद कर दे रहा था। तो अब ये जो दमनकारी है ना, इसके साथ हमारा प्रेरक जुड़ जाता है, ये लैक्टोज जुड़ जाता है। तो अब फिर ओपेरॉन, ये Lac Operon में अब जेड, वाई और ए सक्रिय हो जाते हैं। अब ये सक्रिय होकर के इन एंजाइमों का उत्पादन करते हैं। देखिए ये सब, ये जेड, वाई और ए उल्टा, देखिए Z for zebra, Y for yak और सबसे पहला वाला ए फॉर एप्पल, तो उल्टा हो गया। तो यहाँ से ये Lac Operon का एमआरएनए बनाएंगे, ये एमआरएनए बनाया। अब ये लोग प्रोटीन बनाएंगे जिनका नाम क्या होगा, बीटा गैलेक्टोसाइडेज, ये एक टाइप का एंजाइम है। दूसरा है परमिएज, ये भी एक टाइप का एंजाइम है। और तीसरा है ट्रांस एसिटाइलेज। और इन तीनों का कार्य इंपॉर्टेंट है, तो इन तीनों के कार्य को देखते हैं।
तो यहाँ देखिए हम लोग देख रहे हैं चालू लैक ओपेरॉन। चालू लैक ओपेरॉन में यहाँ दमनकारी बन चुका है एमआरएनए। अब ये दमनकारी एमआरएनए से हमारा प्रेरक यानी लैक्टोज जुड़ चुका है। अब देखिए अब जेड, वाई और ए क्या करें, एमआरएनए बनाए। अब एमआरएनए से क्या बना, beta galactosidase enzyme, permease enzyme और ट्रांस एसिटाइलेज एंजाइम, ये तीनों बने। तो देखिए सबसे पहले हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज का काम, ये डाइसेकेराइड लैक्टोज को क्या करता है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज में बदल देता है। क्या करता है, डाइसेकेराइड जो लैक्टोज है, ये जो लैक्टोज है इसको ये ग्लूकोज और गैलेक्टोज में बदल देता है ताकि हमारा शरीर इसको उत्पादन कर सके या बैक्टीरिया का शरीर इसका उत्पादन कर सके, इसका उपयोग कर सके। फिर देखिए क्या है हमारा परमिएज। अब जो परमिएज है ना, ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज व लैक्टोज की पारगम्यता को बढ़ाता है कोशिका में। जैसे मैंने शुरू में बताया था कि यहाँ कोई जीवाणु कोशिका है जिस कोशिका के अंदर का ये जीन है, तो अगर हम लोग लैक्टोज माध्यम में अगर उसको ग्रो करवाएं उस बैक्टीरिया को, तो उसके अंदर जाना चाहिए हमारे ये प्रेरक, और फिर वहाँ जो बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम बन रहा है वो भी रिटर्न भी आना चाहिए उसकी कोशिकाओं से। तो इसीलिए परमिएज जो होता है ये पारगम्यता को बढ़ा देता है लैक्टोज अंदर, और फिर आसानी से जा सकेगा और बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम बाहर आसानी से आ सकेगा ताकि ग्लूकोज और गैलेक्टोज हम लोग का बन सके। अब देखते हैं हमारा ट्रांस एसिटाइलेज। ट्रांस एसिटाइलेज ना एसिटिल को ए, एसिटिल को ए से एसिटिल समूह को बीटा गैलेक्टोसाइडेज में स्थानांतरित करता है। एसिटिल को ए क्या करता है, ये एसिटिल समूह को बीटा गैलेक्टोसाइडेज में स्थानांतरित करता है। तो ये हो गया ट्रांस एसिटाइलेज का काम। आपको बीटा गैलेक्टोसाइडेज का काम पूछा जाता है, परमिएज का काम पूछा जाता है, और आपको इस संरचना को बनाने के लिए बोला जाता है। और चालू लैक ओपेरॉन से क्वेश्चन मोस्टली देखने को मिलता है, तो आप ये अच्छे से कवर कर लीजिएगा। इसके बाद आपका पाँच नंबर श्योर हो जाता है और आपका NEET एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलता है, तो वहाँ पर भी आपका एक या दो क्वेश्चन मिल जाते हैं। तो चलिए, और finally thank you so much for your time.